हाजे हैं हम आपके सामने एक बार फिर से बॉलिवुड की दस बड़ी खबरों का काउंटडाउन लेकर आज है साथ अगस और बताते हैं कि आज बॉलिवुड में क्या-क्या हल चल देखने को मिली No.1 बेलबॉटम टीम के साथ लंडन रवाना हुए अक्षे कुबार से उडान भरी सभी मास्क और दस्ताने पहने नजर आए और सभी को आवशक सा अफधानी बरतते हुए देखा गया No.2 सुषान सिंग राजपूत केस में हुआ बड़ा खुलासा सुषान की परसनल डाइरी से गाइब है कुछ पन्ने जी हाँ मेडिया को मिली इंफोर्मेशन के मुताबिक सुषान की परसनल डाइरी से कुछ पेजस गाइब है दावा किया जा रहा है कि इस डाइरी के कुछ पेजस को फाड़ा गया है इस मामले में सुशान के चेचेरे भाई नीरज कुमार बबलू का कहना है कि वो डाइरी लिखता था मेरे सामने पुलिस वाले चार पांच डाइरी ले गए थे मुझे लगा था कि अच्छी बात है जांच के लिए ले जा रहे हैं मुझे नहीं बता था कि सुबूतों से छेड़ चार हुई है मुंबाई पुलिस का चेहरा पूरे देश केस सामने आ गया है सुशान सिंग राजपुत केस मामले में ED के आफिस पहुंची आक्टरिस रिया चकरवर्दी आपको बता दे कि आर्थिक अपराद मामलों की जांच करने वाली एजनसी ED ने इस मामले में 15 करोड रुपे के संदिग्द लेंदेन को लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च किया है दर्सल सुशान के परिवार के ओर से रिया पर पैसे निकलवाने धोका धड़ी और मानसिक प्रतार ना दे कर आत्मा हत्या के लिए मजबूर करने का केस दर्च कराया है और इडी ने इस मामले में सुशान के दोज सिधार पिठानी और रिया की पूर्फ मैनेजर शूती मोधी को भी समन किया है सड़क टू की रिलीज से पहले बवाल सोशल मीडिया पर उठी बॉयकॉट की मांग दरसल हाली में आले बटे सोशल मीडिया पर फिल्म का पोस्टर रिलीस किया लेकिन पोस्टर रिलीस के साथ ही फिल्म को बॉयकॉट करने की बांग भी तेज हो गई सोशल मीडिया पर फिल्म के खिलाफ अलग ही मुहीम चुरू कर दी गई है नमबर 5 शारुकान के प्रडक्शन में बनी बॉबी दियोल की फिल्म क्लास ओफ 83 का ट्रेलर रिलीज हो चुका है जिसमें आते ही फैंस का दिल जीत लिया है इस फिल्म में बॉबी दियोल खा की वर्दी में एक रॉबदार पुलिस आफिसर के रोल में निज़र आ रहे हैं आ नमबर 6 साउ जब व्성बिट की सप्थारर रानडागू बाती और मीं नहीं न मादागाख पैजार की शादी की रस्मों का दौर शेẫn एंस को बहुत लिबा रहा वालिवुड स्टार आयुशमान खुराना की अपकमिंग फिल्म का एलान हो चुका है, इस फिल्म का डिरेक्शन अभिशे कपूर करने जा रहे हैं। पहली बार अभिशे कपूर और आयुशमान खुराना साथ में काम करेंगे, लेकिन तासा इन्फरमेशन के मताबिक आयुशमान इस फिल्म में वानी कपूर के साथ रोमांस करते देखने वाले हैं। मेकरस ने अब तक आयुशमान की फिल्म के नाम को फाइल नहीं किया है, लेकिन आयुशमान की फिल्म की कहानी एक लब स्टोरी होगी। इस फिल्म में आयुशमान एक एथिलीट का किरदार दिभाते नजर आएंगे। इस फिल्म की शूटिंग ऑक्टूबर 2020 से शुरू की जाएगी, जिसकी इंफॉर्मेशन फिल्म क्रिटिक तरह नजरश ने ट्वीट करके दी। नमबर एट इस बीगिन कपल शर्मा के शूट में टीम के परिवार वाले शूट में पहुँचे। इस दौरान सभी ने एक दूसरे को लेकर कई खुला से किये। अर्चिना के पती परमीश सेटी भी शूट में पहुँचे और उन्होंने इस दौरान अर्चिना के साथ अपनी शादी के बारे में खुब खुला से किये। वहीं शो में सपना का किर्दार ने भाने वाले कृष्णा की वाइफ कश्मीरा शा भी शोबे पहुची। सामने आई रिया चकरवर्ती की कॉल डिटेल्स। यहां आपको बता दें कि रिया की कॉल डिटेल्स एक साल की हैं जिसमें खुलासा हुआ कि रिया मुंबई के एक टॉप कॉप के साथ कॉंटाक में थी। आपको बताते हैं कि मुंबई बैंडरा के DCP अभिशेक तुरी मुखी और रिया दोनों के बीच 21 जून से 18 जुलाई के बीच पांच बार बातचीत हुई और एक मोबाल टेक्स मेसेज का एक्सचेंज हुआ था। इसी के साथ कॉल डिटेल्स में ये बात भी सामने आई है कि रिया ने एक साल में महेश भट को 16 बार कॉल किया था। Bollywood की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए, सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इंफोमेशन आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएं